Hello friends, Chatpati rasoi with Kavita में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज मैं आपको बना के दिखा रही हूँ लिट्टी चोखा। लेकिन उससे पहले अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं हम लिट्टी चोखा बनाना।
यहाँ पर मैं दो बड़े साइज़ के बैगन ले रही हूँ और उन पे अच्छे से तेल को हम इस तरह से ग्रीस करेंगे। इसी तरह से हम टमाटर पे भी ऑयल लगा लेंगे और गैस ऑन करके उसमें जाली स्टैंड जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप उसको रखें। बैगन टमाटर को हम इसमें सिकने के लिए रख देंगे और बीच बीच में इनको पलटते रहेंगे। तो इधर मैं आटा तैयार कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने दो बड़े कटोरी गेहूँ का आटा लिया है। डेढ़ कटोरी मैंने इसमें सत्तू ऐड करा है। सत्तू ऑप्शन है, अगर आपको लेना है तो ले लीजिए। मैंने यहाँ पर लिया है क्योंकि इससे बहुत टेस्ट हमारा बढ़ जाएगा। एक चम्मच मैंने यहाँ नमक लिया है और अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब मैं इसमें ऑयलिंग कर रही हूँ। इसमें मैंने डेढ़ बड़ा चम्मच ऑयल डाला है, Mustard oil. और अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और दूसरी तरफ हम अपने चेक करेंगे बैगन को, फिर से हम अलट पलटेंगे ताकि इनकी एक तरफ से ये जल ना जाए। तो ये देखिए, अब हम अपने आटे में थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके अच्छा सा डो तैयार कर लेंगे। याद रखिए आटा हमको टाइट ही रखना है, इसलिए पानी हमें ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, कम से कम, क्योंकि हमको जो आटा चाहिए वो हमको टाइट चाहिए। तो ये देखिए इस तरह से हमारा आटा तैयार हो गया है। ज़्यादातर लोग सिर्फ गेहूं का आटा यूज़ करते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर सत्तू का भी लिया है, इससे हमारा टेस्ट अच्छा हो जाता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा हम ऑयलिंग का हाथ लगाएंगे और आटे को 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे। इधर हमारे ये भी भुन चुके हैं टमाटर और बैगन। इनकी स्किन को हम अच्छे से निकालेंगे और मैशर की हेल्प से इनको अच्छे से मैश कर लेंगे। चम्मच जो भी आपके पास अवेलेबल है आप उनसे कर लीजिए। तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच नमक, तीन मैंने यहाँ पर तीन बड़े प्याज काटे हैं, धनिया, पाँच छः हरी मिर्च, लहसुन। और अब मैं इनमें से ये आधा आधा इसमें डालूंगी क्योंकि आधा हम स्टफिंग के लिए बचा के रखेंगे। तो हर चीज़ मैंने यहाँ पे हाफ हाफ इसमें मिक्स कर दी है डाल के। इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें ऐड करेंगे हम सरसों का तेल। मैं यहाँ पर सरसों का तेल ले रही हूँ, आपको जो लेना है आप ले सकते हैं, जो भी आपको रिफाइंड वगैरह डालना है, मगर सरसों के तेल से इसका अलग ही टेस्ट आता है। तो देखिए हमारी बिल्कुल चटपटी स्टफिंग बिल्कुल तैयार है हमारा चौकर। तो चलिए अब इसको हम रखते हैं अलग। अब हम तैयार करेंगे अपनी स्टफिंग। तो स्टफिंग में मैं यहाँ पर डेढ़ कप सत्तू ले रही हूँ, वही चने का आटा, और इसमें ऐड करा है मैंने एक चम्मच अजवाइन, नमक आधा चम्मच, नमक हमें ज़्यादा नहीं लेना है। और यहाँ मैं ले रही हूँ आम के अचार का मसाला। आपके पास जो भी अचार का मसाला हो आप उसमें ले सकते हैं। इसमें से हम ये गुठलियाँ और ये टाइट पोर्शन निकाल देंगे और हाथों की हेल्प से अच्छे से इसको मैश करके हम मसाले को मिक्स करेंगे। और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक नींबू, इसके बीज निकाल के हम इसको अच्छे से छान लेंगे और स्टफिंग में मिक्स करेंगे। तो ये हमारा हो गया है अच्छे से मिक्स। अब बारी है इसमें हमारा जो बच गई थी हरी मिर्च, लहसुन, वो सब ऐड करेंगे। हरी मिर्च, लहसुन, प्याज, हरा धनिया, ये सारी चीज़ें हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। ये देखिए, ये स्टफिंग हमारी बहुत अच्छी लगती है। अब इसमें मैं थोड़ा सा Mustard oil यूज़ कर रही हूँ। अगर आपको लगता है कि ये बहुत ज़्यादा ड्राई है तो इसमें थोड़ा सा आप पानी भी ऐड कर सकते हैं, मगर मैं इसमें पानी नहीं, बस यही डालूँगी। और अब इसमें जीरा पाउडर ऐड कर रही हूँ एक चम्मच, आधा चम्मच मैं इसमें गरम मसाला डाल रही हूँ और अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो अच्छे से मिक्स करने पर ये देखिए हमारा इस तरह से ये आ जाएगा। अगर आपको बहुत ड्राई लग रहा है तो थोड़ा सा पानी आप यूज़ कर सकते हैं। तो बारी है अपने आटे को देखते हैं। ये देखिए हमारा आटा बिल्कुल तैयार है। हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा के हम एक बार फिर से इसको इस तरह से मैश करेंगे। ये देखिए, तो चलिए अब हम इसे लोइयाँ बनाते हैं इसकी और इसमें स्टफिंग भर के अपनी लिट्टी तैयार करते हैं। इस तरह से हम इसको हाथों की हेल्प से, हमको बेलन से इसको नहीं बेलना है, हाथों से ही इस तरह से हम जैसे पराठे वगैरह बनाते हैं, ये इस तरह से हम करके बीच में से थोड़ा सा मोटा रखेंगे और साइड से ऐसे बंद कर देंगे। ये इस तरह से और गोल गोल घुमा के हमारी लिट्टी ऐसे तैयार हो जाएगी। बस ये खुले नहीं। तो मैं आपको यहाँ पे माइक्रोवेव की भी दिखाऊंगी बना के, और माइक्रोवेव जिसके पास नहीं है उसको मैं गैस की भी दिखाऊंगी बना के। तो मैं पहले यहाँ पे माइक्रोवेव में दिखा रही हूँ आपको रख के। मैंने माइक्रोवेव को पहले थोड़ी देर के लिए प्री हीट में कर दिया था। अब हम इसको माइक्रोवेव में रखेंगे और टाइमर सेट करके अपना देखेंगे। तो देखिए हमारी लिट्टी का कलर बिल्कुल अलग हो चुका है। ये देखिए कैसे कुरकुरी हो गई है। अब इसको हम पलट देंगे और दोबारा से इसको हम माइक्रोवेव में रखेंगे।
इधर मैं गैस की भी बना के दिखाऊँगी और यहाँ पर ये भी तैयार हो गई है। मेरे पास यहाँ तंदूर है तो मैं आपको तंदूर में बना के दिखाऊँगी। अगर आपके पास तंदूर नहीं है तो आप गैस पर भी बना सकते हैं। कोई भी जाली, स्टैंड कुछ भी ले लीजिए और आप उसके ऊपर भी रख के बना सकते हैं। ये इस तरह से आप कोई भी जाली ले लीजिए। ये इस तरह का स्टील स्टैंड आता है, कुछ भी आप रख के और इस पर हम सेक सकते हैं। तो मैं आपको तंदूर पे बना के दिखाऊंगी। तो ये हम एक एक करके हमारा तंदूर गर्म हो गया है। अब इसमें हम ये अपनी लिट्टी रखेंगे और गैस की फ्लेम को कर दूंगी मैं मीडियम, क्योंकि ये मुझे अंदर से भी पकानी है। तो ये देखिए अब हम इसको पलट लेंगे। वाह, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है फ्रेंड, बहुत ज़्यादा। गांव में या ज़्यादातर इसको सब चूल्हे पे बनाना पसंद करते हैं, लेकिन हम अभी गैस पे ही बना रहे हैं। तो मैं आपको दिखाती हूँ माइक्रोवेव वाली लिट्टी। ये देखिए, ये गोल्डन ब्राउन हो चुकी है और ये बहुत ही ज़्यादा कुरकुरी हो गई है। ये देखिए, ये टेक्सचर आ जाता है इसका। ये थोड़ी थोड़ी हमारी क्रैक हो गई है। तो ये तो हमारी बिल्कुल रेडी है। अब हम अपनी तंदूर की भी देखते हैं। देखिए तंदूर में भी हमारी ये बिल्कुल इसका टेक्सचर इतना अच्छा आ चुका है, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो चुकी हैं ये भी। तो चलिए ये दोनों तो मैं निकालती हूँ। ये हमारी बिल्कुल रेडी है। इसको थोड़ा सा और होने देंगे। तो मैंने इनको घी में डीप कर लिया है। वाह, मतलब फ्रेंड आप ये प्लीज़ बना के देखिए, आपको ये बहुत टेस्टी लगेगी। अगर आपको ये घी ज़्यादा पसंद नहीं है तो आप घी को अवॉइड कीजिए, पर और जिसको घी ज़्यादा पसंद है इसको अच्छे से तोड़ के इसको में बीच में भी हम घी भर के खाएंगे ना तो और भी ज़्यादा टेस्ट आता है। तो ये हमारे गैस की और माइक्रोवेव की दोनों ही लिट्टी तैयार हैं खाने के लिए। तो ये देखिए, और हमारा चौकर भी। और अगर जिसको हरी चटनी पसंद है वो भी खाइए, और घी भी रख दिया है मैंने। तो हमारी लिट्टी चोकर तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद है तो प्लीज़ मेरी रेसिपी को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। बाय।